नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल The Retail Investor में। Guys, ICICI Lombard general insurance, जी हाँ, इसके क्वार्टर थ्री के नंबर्स आ चुके हैं। क्वार्टर दस पंद्रह मिनट पहले ही आए हैं। कैसे रहे हैं नंबर्स, किस प्रकार के नंबर रहे हैं, सीधा लेके चलता हूँ रिजल्ट की तरफ। दोस्तों देखिए, सबसे पहले याद रखिएगा कि आपके सामने जो नंबर आ रहा है वो लैक्स में है, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। प्लस प्रिंटिंग जो है वो बहुत ही ज़्यादा बकवास है दोस्तों, ठीक है। तो एक एक करके चर्चा करते हैं। सबसे पहले ग्रॉस प्रीमियम रिटर्न्स में देखेंगे, ठीक है। तो इसमें है six thousand four hundred thirty six, आप कह सकते हैं six lakh forty three thousand, माफ कीजिएगा ये दो पॉइंट के बाद है तो six thousand four hundred thirty six crore rupees. ये इतने ज़्यादा खराब नंबर दिख रहे हैं कि मैं आपको क्या बताऊं। Six thousand four hundred thirty six crore rupees. अब आप देखिए, एक साल पहले ना ये five thousand five hundred ninety nine crore थी और एक क्वार्टर पहले six thousand two hundred seventy two crore. तो भैया क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर दोनों में ही बढ़ोतरी है। और ईयर ऑन ईयर अगर आप कंपेयर करेंगे तो एक ही डिसेंट सी आपको बढ़ोतरी देखने को मिल रही होगी। नेट प्रीमियम रिटर्न में आते हैं तो ये इस बार 4690 करोड़ का रहा है, जो एक साल पहले 4163 करोड़ का था और एक क्वार्टर पहले 4240 करोड़ रुपीस का था। बात करें प्रीमियम अर्न्ड नेट, तो ये रहा है 4304 करोड़, जो एक क्वार्टर पहले 4306 करोड़ था और एक क्वार्टर पहले दोस्तों 3792 करोड़ थे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं किस पे, इनकम ऑन Investment में। तो ये 665 करोड़ है, जो एक क्वार्टर पहले 580 करोड़ था और एक क्वार्टर पहले 723 करोड़ दोस्तों। अदर इनकम को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर फॉरेन एक्सचेंज में लॉस देखेंगे, गेन और लॉस, तो यहाँ पे एक सवा करोड़ रुपए की रही है, जो नेग्लिजिबल है। एक साल पहले निगेटिव 22.69 करोड़ थी। Investment फ्रॉम पूल देखेंगे तो यहां पर आप आएंगे कि 19 करोड़ रुपए रहा है, ठीक है। अब जब आप इन सबको जोड़ लेंगे ना तो टोटल इनकम कंपनी की जो निकल के आएगी वो है 5003 करोड़ रुपए। जी हाँ, 5003 करोड़, जो एक क्वार्टर पहले आप कहेंगे तो 4362 करोड़ थी और एक क्वार्टर पहले दोस्तों ये थी 5049 करोड़। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो गिरावट है दोस्तों, ईयर ऑन ईयर लेकिन आप देखेंगे तो बढ़ोतरी साफ देखने को मिल रही है, ठीक है। लेकिन अब देखते हैं यहाँ पे कि भाई जो खर्चे हैं, ठीक है, खर्चे किस प्रकार के हैं कंपनी के। तो देखिए, सबसे पहले सबसे बड़ा खर्चा कमीशन एंड ब्रोकरेजेस 845 करोड़ रहा है, जो एक आप कह सकते हैं आ, साल पहले 174 करोड़ था, इस बार 845 करोड़ रहा है और एक क्वार्टर पहले ये 737 करोड़ था, ठीक है। नेट कमीशन अगर आप देखेंगे दोस्तों, नेट कमीशन अगर आप पाएंगे यहाँ पर तो ये है 845 करोड़, जो एक क्वार्टर पहले 737 करोड़ था और एक साल पहले 174.41 करोड़ था, ठीक है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों किस चीज़ की, operating expenses related to insurance, ठीक है, इंश्योरेंस बिजनेस। तो भैया सबसे पहला एम्प्लॉय रेम्यूनरेशन रहता है, 312 करोड़ का रहा है, जो एक एक साल पहले 227 करोड़ था, एक क्वार्टर पहले 305 करोड़ था, ठीक है। अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस जिसमें क्या क्या आती है, एडवर्टीजमेंट, सेल्स प्रमोशन और अदर एक्सपेंसेस। तो देखिए एडवर्टीजमेंट पब्लिसिटी में यहाँ पे आप देखेंगे 146 करोड़ से घट करके मात्र 38 करोड़ का खर्चा आया है, जो एक क्वार्टर पहले 42 करोड़ था। सेल्स प्रमोशन में भी आप देखें तो एक क्वार्टर पहले 577 करोड़ का खर्चा था, इस बार वो मात्र 141 करोड़ पे आया है। और प्रीमियम डिफिशियंसी कुछ नहीं। और जब हम ये सबको मिला लेंगे ना तो टोटल एक्सपेंस दोस्तों क्या क्या है आप यहाँ पाएंगे, तो टोटल एक्सपेंस है यहाँ पे 8, 9, 10, 11, ठीक है। और ये नेट कमीशन है ना दोस्तों, ब्रोकरेज एंड कमीशन और नेट कमीशन ये दोनों हैं, ठीक है। अब आप देखिए यहाँ पे क्या आया है, तो यहाँ पर आ रहा है दोस्तों टोटल एक्सपेंस 4587 करोड़, जो एक क्वार्टर पहले 4452 करोड़ था, ठीक है। और अनरिटर्न प्रॉफिट एंड लॉस जब आप देखते हैं ना दोस्तों, तो ये लॉस में कंपनी 282 करोड़ की आई है, जो एक क्वार्टर पहले मात्र 145 करोड़ का लॉस था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर आपका लॉस बहुत बढ़ चुका है, लगभग दुगना हुआ है। एक साल पहले ये 293 करोड़ था, तो लॉस में कोई गिरावट आपको देखने को मिलेगी, लेकिन इतनी सिग्निफिकेंट कोई गिरावट नहीं है। ये मैं कहूंगा शायद शायद बाजार को नंबर अच्छा ना लगे दोस्तों, ठीक है। अब थोड़ा नीचे चलते हैं और देखते हैं कि भाई कंपनी का आप देखिए तो total total comprehensive total profit और लॉस आफ्टर टैक्स क्या निकल के आया है। तो ये आया दोस्तों 431 करोड़ रुपीस, ठीक है, 431 करोड़ रुपीस, जो एक साल पहले मात्र तीन सौ बावन करोड़ थी और एक क्वार्टर पहले 577 करोड़ दोस्तों। ये प्रॉफिट लॉस आफ्टर टैक्स की मैं बात कर रहा हूं आपसे, ठीक है। अब, अब आप यहां देखेंगे तो कंपनी ने जो आप कह सकते हैं इंटरिम डिविडेंड दिया है वो यहां पर पांच रुपए का देता हुआ दिखाई मिल रहा है दोस्तों आपको, ठीक है। और जब हम यहाँ पे आप देखेंगे ना कंपनी का, तो देखिए कंपनी टोटल एक्सपेंस बाद यहाँ पर जब प्रोविजन फॉर टैक्स ये सबको मिला करके देखेंगे तो प्रॉफिट और लॉस आफ्टर टैक्स आपका पॉजिटिव में आता है दोस्तों, ठीक है। तो ये जो प्रकार की चीज़ें हैं, क्योंकि आप यहाँ पे देखिए, मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, वन सेकेंड। आप यहाँ पाएंगे कि ये जो हम यहाँ पे चर्चा कर रहे थे ना कि अनरिटन प्रॉफिट और लॉस, ये अनरिटन प्रॉफिट और लॉस था। फिर जब हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट लॉस में आते हैं तो आप पॉजिटिव जाते हैं, ठीक है।
यहाँ पर अब यहाँ पे हम चलते हैं और नीचे चल के देखते हैं दोस्तों कि भैया ये तो चीज़ें ठीक है, तो इनके ईपीएस किस प्रकार के रहे हैं, ठीक है, ईपीएस अर्निंग पर शेयर। तो देखिए आपका जो ईपीएस है ना, कहाँ गया दोस्तों ईपीएस, यहाँ पे आप आएंगे तो ये सात रुपये सत्रह पैसे से जंप होकर के आठ रुपये सात पैसे हो गया। हाँ, क्वार्टर क्वार्टर देखिए तो शायद आपको गिरावट देखने को मिले दोस्तों। अब देखना ही होगा कि तेज़ी के बाद बाजार इस नंबर्स को किस तरह से लेता है दोस्तों। तो जी हाँ, प्रॉफिट में तो बढ़ोतरी हुई है, बट देखना ही होगा कल बाजार किस तरह से लेता है। यहाँ तक जुड़े रहे इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद।